दोस्तों, हमारे एक सब्सक्राइबर है मिस्टर सुजीत, उन्होंने एक सवाल बड़ा इंटरेस्टिंग किया है और पूछा है हमें click and ask with Manish में कि सर जब भी हम group photos लेते हैं तो हमें कहाँ पर Focus करना चाहिए ताकि हमारे जो group photos हैं उसमें सभी लोग जो हैं वो टेक शार्प जो है नज़र आएँ, यानी कि सब पे Focus जो है करेक्ट होना चाहिए, सबकी जो शक्लें हैं वो जो है बिल्कुल Focus में आनी चाहिए। तो ये बहुत ही अच्छा सवाल किया सुजीत, और आज इस वीडियो के अंदर इस प्रॉब्लम को हमेशा के लिए सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। अब यहाँ पर इस वीडियो में आपको जानने को मिलने वाला है कि group photos लेते वक्त हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, यानी कि हमें कहाँ पर Focus करना चाहिए, हमारे जो Focus पॉइंट्स हैं वो किस तरह होने चाहिए, हमारी जो camera settings हैं वो क्या होनी चाहिए, और हमारी जो Technique है ग्रुप फ़ोटो को लेते वक्त वो Technique क्या होनी चाहिए। तो ये आज इस पूरे वीडियो को आप एंड तक देखेंगे तो आपका ये प्रॉब्लम हमेशा के लिए सॉल्व हो जाएगा। लेकिन उसके पहले मैं ये कहना चाहूँगा, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि जब आप चैनल सब्सक्राइब करते हो तो दिल को लगता है बहुत ही अच्छा और काफ़ी हौसला मिलता है आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियोज़ बनाने के लिए। अब ज़्यादातर photographers गलती क्या करते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ ताकि आपको समझ में आएगा कि जब हम group photos लें तो हमें वो गलतियाँ नहीं करनी है। तो मैं एक नमूने के तौर पे पिक्चर आपको लेके दिखाता हूँ। यहाँ पे हम ले रहे हैं, देखिए ग्रुप फ़ोटो, ये तीन बच्चे यहाँ खेलने के लिए आए थे तो इनको हमने रोका और देखिए यहाँ हमने एक पिक्चर लिया, देखिए इस तरह से। तो आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हो कि पिक्चर अच्छे मिले हैं, बट आप देखोगे कि एक जो है वो पूरा अच्छे से Focus में है, बाकी साइड के जो दो हैं उन पर Focus अच्छे से नहीं है। And this is the major fault या मेजर जो हम कह सकते हैं कि जो गलती करते हैं कोई भी फोटोग्राफर, वो यही करते हैं कि आ, उनकी camera settings ठीक नहीं होती हैं, कई बार डिस्टेंस फ्रॉम द सब्जेक्ट ठीक नहीं है, कई बार जो है उनको पता ही नहीं होता इन तीनों में से Focus कहाँ पर करना है। तो कुछ उनके सब्जेक्ट जो हैं वो तो कुछ चेहरे Focus में आते हैं, कुछ चेहरे आउट ऑफ Focus में चले जाते हैं। अब चलिए बात करते हैं, अगर हमें group photos लेने हैं तो Focus हमें कहाँ रखना है, उसके पहले हमें ये समझना ज़रूरी है कि हमारी camera settings जो है वो किस तरह से काम करती हैं। तो सबसे पहले आप इस बात का ध्यान रखिए कि आपको अपनी camera settings में जब बात आती है आईएसओ की, शटर स्पीड की और अब बात आती है अपर्चर की, तो तीनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं group photos के अंदर। सबसे पहले आपको डालना है अपनी settings के अंदर मैनुअल पे, यानी कि आपको मैनुअली पूरा फोटोशूट करना है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखिए कि जो आईएसओ है उसे आप जितना मिनिमम रखेंगे उतना अच्छा रहेगा। हालांकि आज मैंने जो फ़ोटोज़ अभी मैं लेने वाला हूँ या अभी जो मैंने आपको फ़ोटो लेके दिखाया वहाँ पे थोड़ा सा आईएसओ मुझे ज़्यादा रखना पड़ा क्योंकि लाइट जो है वो काफ़ी कम हो गई थी शूट करते वक्त। बट आपको ध्यान रखना है कि आप जब भी फ़ोटोज़ लें तो अपना आईएसओ जितना मिनिमम रखेंगे उतना अच्छा रहेगा। उससे बेनिफिट ये होता है कि जो नॉइज़ है वो आपकी इमेजेस में नज़र नहीं आती। पहली चीज़ इस बात को आप गांठ बांध लीजिए। दूसरी चीज़ जो है वो है दोस्तों आपका अपर्चर। तो अपर्चर यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अक्सर photographers जो है वो यहीं पे गलती करते हैं group photos में, वो शूट कर देते हैं कई बार 2.8 पे, 4 पे, 5.6 पे, कई बार 6.3 के आसपास तक शूट करते हैं। तो यहाँ पर आप ये ध्यान रखें कि आप जितना स्मॉल अपर्चर रखेंगे, स्मॉल अपर्चर से मतलब है जितना हायर नंबर, यानी कि अगर आप F8 पे, F9 पे, F10 या F11 पे शूट करेंगे, ये जो चार अपर्चर नंबर हैं ये काफ़ी अच्छे रहते हैं। बेसिकली आपकी ग्रुप फोटोग्राफी के लिए। तो अपर्चर नंबर जो है वो जितना स्मॉल रहेगा, स्मॉल नंबर मतलब हायर नंबर ऑफ अपर्चर, तो वहाँ पर आपको जो है शार्प इमेजेस मिलेंगी, चाहे कितना भी बड़ा ग्रुप हो, हर ग्रुप जो है पूरा शार्पली Focus में आएगा, left to right, right to left. तो यहाँ पर तो इतना बड़ा ग्रुप मैं आपको नहीं दिखा पा रहा हूँ क्योंकि जो भी लोग यहाँ पर मुझे मिल रहे हैं मैं उन्हीं की फ़ोटोज़ ले रहा हूँ। बट इस बात का ये आप ये रूल पकड़ के चलिए कि आपका जो अपर्चर है एट टू इलेवन के बीच में होना चाहिए। तीसरी चीज़ है दोस्तों वो है आपकी शटर स्पीड। तो शटर स्पीड आप थोड़ी सी फास्ट रखिए, जिससे आप जो है ज़्यादा रखिए, जिससे आप एक्शन को अगर थोड़ा बहुत भी मूवमेंट होता है, मान लीजिए किसी ने थोड़ी बहुत भी गर्दन यहाँ वहाँ हिलाई ग्रुप फोटो के वक्त, तो वो एक्शन को जो है फ्रीज़ कर सके। तो यहाँ पर मैं अभी फ़िलहाल फोर्टी एम एम का लेंस यूज़ कर रहा हूँ। तो जनरली जो हमारा रूल होता है वो तो होता है कि जितनी फोकल लेंथ है उससे डबल शटर स्पीड होनी चाहिए, यानी कि एट्टी होनी चाहिए, एट्टी एंड अबव। बट कोशिश करिए कि आप सवा सौ, दो सौ, ढाई सौ के आसपास शटर स्पीड अपनी रखिए, ताकि अगर थोड़ा बहुत भी मोमेंट आ रहा है ग्रुप फोटो के अंदर तो वो मोमेंट जो है वो फ्रीज हो जाएगा और सब्जेक्ट जो है शार्पली Focus के अंदर आएगा। दूसरी चीज़ है आपके गियर्स। तो यहाँ पर आप कोशिश करिए कि जितना आप वाइड एंगल लेंस यूज़ करेंगे वो ज़्यादा अच्छा है। तो यहाँ मैंने चालीस एम एम का लेंस यूज़ किया है। अब वाइड एंगल लेंस कौन सा होना चाहिए, बेसिकली आप कौन सा कितना बड़ा ग्रुप आप शूट कर रहे हो। कई बार बहुत सारे photographers जो इवेंट में जाते हैं या वेडिंग फोटोग्राफी में, तो एक बार में बीस से पच्चीस लोग होते हैं। तो वाइड एंगल लेंस आप उस हिसाब से रखिए कि सारा ग्रुप जो है जब आप व्यू फाइंडर से देखें तो पूरा ग्रुप आपको जो है सब में उसमें सारे लोग जो है आपको दिखाई देने चाहिए, तो वो आपके लिए आइडियल फोकल लेंथ होगी। तो चौबीस एम एम से लेके जो है एक पचास पैंतीस एम एम तक की फोकल लेंथ आइडियल होती है, लेकिन अगर ग्रुप कुछ ज़्यादा ही बड़ा है तो आप सोलह एम एम से थर्टी फाइव एम की फोकल लेंथ वाले लेंसेज यूज़ कर सकते हैं। तो वहाँ पर आप आसानी से जो, जो भी जितना भी बड़ा ग्रुप है आप उसको आसानी से कवर कर पाएंगे। अब बात आती है दोस्तों असली मुद्दे की कि भैया Focus पॉइंट क्या रखना है और Focus कहाँ करना है। तो Focus पॉइंट यहाँ पर जैसे मैं भी सोनी का A seven R four use कर रहा हूँ, तो यहाँ मैंने Focus जो रखा है अपना वो रखा है वाइड। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर कि Focus आपको वाइड पे रखना है। अब Focus करना कहाँ है, मान लीजिए आप दस लोगों का ग्रुप शूट कर रहे हैं या मैं अभी शूट करके आपको दिखाने वाला हूँ, तो आप जो भी आपका की पर्सन है या मिडिल में खड़ा है या साइड में खड़ा है, ज़्यादातर आप अगर कोई मिडिल में खड़ा है तो आप Focus मिडिल में रखिए अपना, वहाँ पर आप Focus करिए। और अगर आप F eight to F eleven के बीच में शूट कर रहे हैं तो आप देखेंगे ऑटोमेटिकली जो है सारे लोग Focus में आएंगे। तो आपको जो Focus करना है वो मिडिल के पर्सन पे करना है, या आप उन लोगों पे Focus रखिए जो लोग बहुत ही प्रोमिनेंट है। मान लीजिए आप वेडिंग कर रहे हैं, दूल्हा दुल्हन है वही मेन होते हैं, ब्राइड और ब्राइड ग्रूम, तो वहाँ पर जो है आप उन पे Focus रखिए, बाकी के लोग अपना Focus में आ जाएंगे, वो आउट ऑफ Focus नहीं होने चाहिए। तो इस बात का आपको ध्यान रखना जब भी आप group photos लें। चलिए अब लेते हैं कुछ पिक्चर्स और समझने की कोशिश करते हैं कि क्या हमारी पिक्चर्स अब सही Focus के साथ में आ रही है या नहीं। चलिए कुछ और फ़ोटोज़ लेते हैं यहाँ पे हम और समझने की कोशिश करते हैं कि किस तरह से Focus जो है लॉक होता है तीनों मॉडल्स पे।
और देखिए यहाँ पर मैंने जो है, जैसे मैंने आपको बताया, मैंने Focus रखा है बीच में, आप कहीं भी रख सकते हैं। और क्योंकि मेरा अपर्चर आप देख रहे हो अभी है एफ नाइन के ऊपर, 200 शटर स्पीड रखी है, अगर थोड़ी बहुत भी मूवमेंट है तो वो फ्रीज़ हो जाएगी। और यहाँ पे आईएसओ मैंने कम से कम रखने की कोशिश की, आप स्क्रीन पे मेरी camera settings देख पा रहे हैं। लेते एक पिक्चर या वन मोर, एक पिक्चर और मैं लेता हूँ थोड़ा क्लोजअप जाके, ताकि मैं आपको अच्छे से समझा पाऊँ सब लोग Focus में आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। या लुक here, yes. अब दोस्तों आपने देखा किस तरह से हमने यहाँ पर अभी group photos लिए और हमारे पिक्चर्स जो हैं उसमें सारे जो सब्जेक्ट थे वो एकदम टेक शार्प आए, यानी कि सब पे Focus जो है वो आपको बेहतरीन मिल रहा है, यानी कोई भी हमारा आउट ऑफ Focus नहीं हुआ। तो मैं एक बार जल्दी से रिकैप करता हूँ settings, ताकि आप इन बातों का ध्यान रखें जब भी ग्रुप photography करें तो। तो सबसे पहले आपको जो है मैनुअल मोड में जाना है, यानी कि मैनुअल settings पे ही आपको शूट करना है। दूसरी चीज़ यहाँ पे जैसा मैंने बताया आपको जो Focus पॉइंट है वो आपको रखना है, मैंने ऑटो Focus सिंगल पे ही लिए हैं। आप ऑटो Focus कंटिन्यूस पे भी ले सकते हैं, बट मैं प्रेफर करता हूँ सिंगल पे, ताकि एक जगह पे Focus लॉक करूँ, because I am shooting on F eight to F eleven के बीच में, तो सब चीज़ Focus में आ ही जाती है। तो मैंने रखा है यहाँ पे ए एफ एस पे। यहाँ पर मैंने एक चीज़ बताऊँ, ड्राइव मोड जो है थोड़ा सा हायर शूटिंग स्पीड रखी है, क्योंकि थोड़ी बारिश आने के चांस है, मुझे लगा कि आ, मौसम ख़राब ना हो जाए, थोड़ा और लो लाइट ना हो जाए, तो आप हाई स्पीड पे भी शूट कर सकते हैं और आप सिंगल ड्राइव पे भी शूट कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कितना वक्त आपके पास में है। तो मैंने थोड़ा सा हाई स्पीड पे शूट किया है, तो आप वो भी अपनी सेटिंग हिसाब से रख सकते हैं। बात करें अगर Focus मोड की, तो यहाँ Focus एरिया जो है वो आप रखिए वाइड, तो आपके पास में जो भी है निकॉन कैनन जितना वाइड Focus रखेंगे उतना अच्छा रहेगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपको Focus कहाँ करना है, तो आपको जो भी उसके अंदर की सब्जेक्ट है, यानी कि ब्राइड ग्रूम है या ब्राइड है, अगर अगर वेडिंग में है तो आप Focus वहाँ पर लॉक करिए। और बाकी के लोग, जैसा मैंने बताया आपको कि जो भी आप लेंस यूज़ कर रहे हैं वाइड एंगल, उसमें पूरा ग्रुप आपको दिखाई देना चाहिए। ऑटोमेटिकली जो है आपके सारे सब्जेक्ट Focus में आ जाएंगे। या आप कोई आदमी अगर एक इधर इंपॉर्टेंट आदमी खड़ा है, एक इधर इंपॉर्टेंट आदमी खड़ा है, तो आप एक पे Focus डालिए और बाकी के लोग ऑटोमेटिकली Focus में आ जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें जो है ना, आपको एक camera settings को ध्यान रखना है। छोटी छोटी टेक्निक्स हैं जो आपको अप्लाई करनी है। Last but not the least एक चीज़ मैं और बताता हूँ, कई बार अगर फिर भी आपकी पिक्चर्स Focus में नहीं आ रहा है, कोई भी सब्जेक्ट आउट हो रहा है, तो थोड़ा सा आप जो आपका सब्जेक्ट फ्रॉम द जो आपका जो डिस्टेंस है सब्जेक्ट से, आप थोड़ा आगे पीछे होइए और दोबारा उसको रिकम्पोज करिए और फिर जो है आप फोटोज़ लेने की कोशिश करिए। उसके बाद भी अगर कई बार गलती हो रही है तो आप जो है Focus लॉक करिए एक मिडिल सब्जेक्ट के ऊपर, फिर उसको रिकम्पोज करिए तो आप लीजिए। तो यहाँ पर आपको थोड़े से बिफोर टेकिंग फाइनल शॉट्स आपको कुछ जो है आपको अपनी settings को पहले ट्राई करना पड़ेगा, टेस्ट शॉट्स लेने पड़ेंगे। जब आपके टेस्ट शॉट्स में आपको एक सब लोग आपको मिल रहे हैं अच्छे रिजल्ट्स के साथ में, उसके बाद आप अपना फाइनल शॉट लीजिए। तो इस तरह से जो है आप अपनी ग्रुप photography कर सकते हैं शार्पली Focus में। तो सुजीत, उम्मीद है आपको अपने सवाल का जवाब मिला होगा और बहुत सारे जो सब्सक्राइबर्स अगर इस प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं तो I hope आपका ये सोल्यूशन मिल गया होगा। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.